मेरे प्यारे देश्वासियों, मेडिकल साइंस की दुनिया ने रिसर्च और इनिवेशन के साथ ही अत्याधुनिक टेक्नोलोजी और करोनों के सारे काफी प्रगति की हैं, लेकिन कुछ बिमारियां आज भी हमारे लिए बहुत बड़ी चुनोती बनी हुई हैं, ऐसी ही एक ब प्रोमसिक बिमारी हैं, जो किसी भी उमर में हो सकती हैं, इसमें सरीर की मास्पेश्या कमजोर होने लगती हैं, रोगी के लिए रोज मरा के अपने छोटी छोटे कामकाज करना भी मुश्खिल हो जाता है, ऐसे मरीजों के उप्चार और रिदिखभाल के लिए बड़े सेव अभाव की जरुरत होती हैं, हमारे हां हिमाचल प्रदेश में सोलन में एक ऐसा सेंटर है, जो मस्कुलर डिस्ट्रफी के मरीजों के लिए उमीद की नई किरन बना है, इस सेंटर का नाम है मानो मंदीर, इसे इंजियन एसोशेशन आफ मस्कुलर डिस्ट्रफी द्वरा संच किया जा रहा है, मानो मंदीर अपने नाम के अनुरूप ही मानो सेवा की अध्भुत मिसाल है, यहां मरीजों के लिए उपीडी और एड्मिशन की सेवाएं तीन-चार साल पहले शुरू हुई थी, मानो मंदीर में करीब पचास मरीजों के लिए बेट्स की सुविधा भी है फीजोथरेपी, एलेक्ट्रोथरेपी और हाइट्रोथरेपी के साथ साथ योग प्रानायम के मदद से भी यहां रोग का उपचार किया जाता है, साथियों हर तरह की हाइट्रेक सुविधाओं के जरिये, इस केंदर में रोग्यों के जीवन में सकारात्मक बरलाव लाने का भी प्रयास होता है, मस्कुलर डिस्ट्रोफी से जुड़ी एक चुनावती, इसके बारे में जागरुकता का अभाव भी है, इसलिए ग्यक केंदरा, हिमाचल पदेशन ही, देश भर में मरीजों के लिए जागरुकता सिवीर भी आउजित करता है, सबसे ज्यादा होसला दे देने वाली बात ये है, कि इस संस्था का प्रभंदन मुख्यरुप से इस बिमारी से पिडित नोगी कर रहे हैं, जैसे सामाजिक कारकरता उर्मिला बाल्दी जी, इंडियन एसोशेशन आप मस्कुलर डिस्ट्राफी की अध्यक्ष, बेन संजना गोयल जी, और इस एसोशे ये बहुत एहम भूमिका निभा रहे हैं, मानो मंदीर को हस्पिटल और रिसर्ट सेंटर के तौर पर विक्सित करने की कोशिशें भी जारी हैं, इस से यहां मरीजों को और बहतर इलाज मिल सकेगा, मैं इस दिसा में प्रयासरत सभी लोगों की रदय से सराना करता हूँ, साथ ही मस्कुलर डिस्ट्रोफी का सामना कर रहे सभी लोगों की बहतरी की कामना करता हूँ,